नवाए उर्दू भाग दो पेशकष C.I.E.T. N.C.E.R.T. नई दिल्ली भारत सबक मौलवी अब्दुलहक तार्रुफ मुसन्निफ मौलवी अब्दुलहक पैदाईश 1870 वफाद 1961 61. बाबा ए उर्दू मौलवी अब्दुलहक उर्दु जबान के उन शेदाईयों में से थे जिन्होंने अपनी सारी जिन्दगी इस जबान की खिदमत में सर्फ कर दी वो कस्बा हापुड में पैदा हुए, बच्पन ही से पहने का बेहत शौख था 1894 में M.A.O. कॉलिज अलिगर्ड से B.A. का इम्तिहान पास करने के बाद पंजाब और हैदराबाद में मुक्तलिफ ओहदों पर फाइज रहे उस्मानिया कॉलिज और अंगाबाद में बतौर प्रिंसिपल काम किया उस्मानिया यूनिवर्सटी में शुबह अर्दू के सदर और प्रोफेसर रहे अंजुमन तरकी अर्दू के सिक्रेटरी मुकरर हुए और जिन्दीगी भर उस इदारे की तरकी और काम्याबी के लिए जी जान से कोशिश करते रहे अंजुमन की जानिब से मौलवी अब्दूलहक की अदारत में एक सेमाही अदबी रिसाला अर्दू जारी हुआ जिसने तहकीकी, इल्मी और अदबी मैदान में नुमाया काम्याबी हासल की हैदरबाद यूनिवरस्टी ने ल-ल-डी और अलिगर्ड यूनिवरस्टी ने डीलिट की एजाजी डिग्रियां दे कर मौलवी अब्दूलहक की मजमुई खिदमात का इतराफ किया आजादी के बाद वो पाकिस्तान चले गए और कराची में उनका इंतकाल हुआ मौलवी अब्दूलहक एक मौकिक, सवाने निगार, जबान दां, लोगत नवीस, माहरे गवायद और साहिब तर्ज इंशा परदास थे उनकी तहरीरों पर हाली का सबसे ज़्यादा असर है बोलचाल की सादा जबान में पुर्खलूस जजबात का बेलाग इजहार करते हैं हर बात हुब सोच समझ कर लिखते हैं इबारत में उल्जाओ नहीं, मुश्किल जबान लिखने वालों को वो अर्दू का दुश्मन कहते थे और आसान जबान लिखने पर जोर देते थे अर्दू अदब में कदीम किताबों की तद्वीन, तर्टीब और इशाद उनका बहुत बड़ा कारनामा है इन किताबों पर उनके मुकदमात अर्दू अदब का कीमती सरमाया है अंग्रेजी, अर्दू लुगत और अर्दू जबान की कवाईद का बुनियादी काम भी मौलवी अब्दुलहक की कोशिशों का नतीजा है अर्दू पर एक इतराज ये किया जाता है कि ये मखलूत जबान है इस से तो किसी को इंकार नहीं हो सकता कि ये ठेट हिंदूस्तानी जबान है अब रही ये बात कि ये मखलूत है तो मखलूत होना कोई एब नहीं बलके एक एतबार से खुबी है यो तो दुनिया में कोई जबान खालिस नहीं हर जबान ने किसी ना किसी जबाने में दूसरी जबानों से कुछ ना कुछ लव्ज लिये हैं यहां तक कि जो जबाने मुकदस कहलाती है वो भी अच्छूती नहीं मखलूत जबान में होता यह है कि गैर जबान जो किसी कौम को सीखनी पड़ती है मखलूत नहीं होती बलकि उसकी अपनी जबान गेर जबान के मेल से मखलूत हो जाती है बई ने यही हाल मुसल्मानों के आने के बाद हुआ फारसी मखलूत नहीं हुई बलकि मकामी जबान फारसी से मखलूत होकर एक नई जबान बन गई है ये भी एक मसल्म सुबूत है के गैर जबान के लव्ज जो किसी जबान में दाखिल हो जाते हैं या किसी जबान को मखलूत करते हैं तो असली जबान के सर्फो नहू को हात नहीं लगाते यही सूरत इस मखलूद जबान अर्दू में पेशाई के फार्सी का असर अस्माए सिफात तक रहा अलबता बाज हुरूफ अत्फ मसलन अगर मगर अगर्चे लेकिन वगेरा आ गए असल सर्फो नहू बिलकुल देसी जबान की रही और जब जब जरूरत पड़ी फार्सी अर्बी लफ़ों को हिंदी कालिब में ढल कर अपना लिया मसलन अर्बी अलबाज बदल कफण दफण कुबूल से बदलना कफनाना दफनाना कुबूलना मुसद्र बना लिये इसी तरहां फार्सी से बख्षना, फर्माना, नवाजना, दागना वगेरा बना लिये गए ये सब अर्दू हो गए, फार्सी अर्बी नहीं रहे बदेसी लबजों से जबान खराब नहीं होती, बलकि बर खिलाफ इसके उसमें वस्त, गव्वत और शान पैदा हो जाती है ये सच है कि बहुत से गेर जरूरी अलफाज भी बाहर से आकर दाखिल हो जाते हैं गेर जरूरी से मेरी मुराद लबजों से है जिनके हम मानी लबज पहले से जबान में मौजूद है लेकिन मतरादिफ अलफाज से कोई नुकसान नहीं बलकि जबान में इजाफा हो जाता है और जबान की फितरत कुछ ऐसी वाके हुई है कि एक मुद्द के इस्तेमाल के बाद मुतरादिफ अलफाज के मफहूम में खुद बखुद ऐसे नाजुक फर्क पैदा हो जाते हैं जिससे जबान की लटाफत बढ़ जाती है और जो लवज पहले गेर जरूरी समझे जाते जरूरी हो जाते हैं ये ख्याल भी सही नहीं कि बेदेसी अलफाज से जबान बोजल और भदी हो जाती है वो लवज जो गेर जबान से आकर दाखिल हो जाते हैं वो इस नौयत के होते हैं कि जबान में पूरी तरह खब जाते हैं और उनकी अजनबियत बिलकु जाती रहती ह इसलिए वो जबान पर बार नहीं होते बलके उन में और देसी लफ़ों में आसानी और वुसत पैदा करते हैं सफ़ा पिछहत्तर इनसानी ख्याल की कोई था नहीं और ना उसके तनवो और वुसत की कोई हद है जबान कैसी हो वसी और भरपूर हो ख्याल की गहराईयों और बारीकियों और नाज़क हुरूफों को सेहत के साथ अदा करने में कासिर रहती है और यही वज़ा है कि उनके अदा करने के लिए तरहा तरहा के जतन किये जाते हैं मतरादिफ अलफाज ऐसे मौकों पर बहुत काम आते हैं मतरादिफ अलफाज सब हम मानी नहीं होते उनके मफहूम और इस्तेमाल में कुछ ना कुछ जरूर फर्क होता है इसलिए अदाए मतालिब में उनकी एहमियत बढ़ जाती है खास कर शायरी के अगराज के लिए मतरादिफ अलफाज का कसरत से होना बहुत काम आता है शायर उनके जरीए से लटीफ से लटीफ ख्याल और नाजुक से नाजुक जजबात को अदा कर सकता है फिर उस से रदीफ और काफिय के लिए बहुत सहुलत हो जाती है अदीब और शायर के लिए लव्ज का इंतखाब बड़ी एहमित और गद्रों कीमत रखता है एक बरमहल सही लव्ज का इंतखाब कलाम में जान डाल देता है मखलूत जबान में इंतखाब की बहुत गुनजाईश होती है जौख का शेर है मजे जो मौत के आशिक बया कभू करते मसीह खिजर भी मरने की आरजू करते खासा शेर है मगर कोई खास बात नहीं मीर दखी मीर इसी मजमून को यूँ अदा करते है लजजस से नहीं खाली जानों का खपा जाना कब खिजरो मसीहार ने मरने का मज़ा जाना यहां खपा जाना के लवज ने क्या काम किया है कोई दूसरा लवज रख कर देखिये ये बात नहीं आएगी इसी शेर में लज़त और मज़ा दो मतरादिफ लवज है अगर एक ही लवज दोनों जगा इस्तमाल होता तो शेर सुस्त और बेमज़ा हो जाता है हमारी जबान में मर्ज, बीमारी, रोग, आर्जा मुतरादिफ है लेकिन एक सचा शायर या अदीब खूब समझता है कि कौन लवज कहां इस्तमाल करना चाहिए इसी शेर में जी के साथ रोग की जगा, मर्ज या बीमार ये लुट्फ ना देगा गर्ज फार्सी के मेल से हमारी लुगत में बे बहा इजाफा हुआ है अलफाज के साथ साथ ख्यालाद भी आ जाते हैं सिर्फ लवजों का जखीरा कोई चीज नहीं बड़ी चीज उनका इस्तमाल है जो ख्याल के सही तोर पर अदा करने मुतरादफात के नाजुक फर्क, ख्यालाद में सफाई और सेहत बयान पैदा करने में बड़ी मदद देते हैं और ये ना भी हो तो एक फाइदा ये भी है पर बार एक लफ के इादे से जो बयान में भदध बना जाता है वो रफा हो जाता है और कलाम में खुस्न पैदा हो जाता है अगर जबान के गदरों मनजलत इन मकासित के पूरा करने में है जिनके लिए जबान बनी है तो हमें इस अमर को मानना पड़ेगा कि गेर जबान के अलफाज दाखिल होने से हमारी जबान को बे इंतहा फाइदा पहुँचता है अवाम की जबान यानी खड़ी बोली जिस पर अर्दू की बुनियाद है इस कदर महदूद थी कि अगर उसमें फार्सी उनसर शरीक ना होता तो वो कभी इल्म अदब के कूचे से आशना ना होती और इस वक्त जो अर्दू में इजहार ख्याल के नए ढ़ंग पैदा हो गए हैं वो इन से महरूम रहती अर्दू में हिंदी और फार्सी लव्ज मिल जुल कर शीरो शकर हो गए हैं और आम बोल चाल महावरों और कहावतों में बे तकल्फ आ गए हैं मसलन तुम किस बाख की मूली हो अशर्फियां लुटी और कोलों पर मुहर एक आँख में शहद एक आँख में जहर लाख का घर खाक हो गया अल्ला का दिया सर पर खुदा की लाठी में आवाज नहीं बदच्छा बदनाम बुरा बदन पर नहीं लत्ता पान खाएं अल्बत्ता वगएरा वगएरा सैक्डों कहावते हैं यही हाल महावरों का है मसलन आँखों में खार लगना, खुदा लगती कहना, आँखों पर परदा पड़ जाना, लहू लगा के शहीदों में मिलना, अल्ला मिया की गाए होना मखलूट जबान में एक आसानी मुरकब अलफास के बनाने में भी होती है देखिए हिंदी फारसी के मेल से कैसे अच्छे अच्छे मुरकब लफ्स बन गए हैं मसलन दिल लगी, नेक चलन, जगत उस्ताद, भतीश दामाद, घर दामाद, समझदार, गंडेदार, उगालदान, अजाइब घर, कफन चोर, जेब घड़ी, इमाम बाड़ा, मूजोर वगएरा, हजारों मुरकबात हैं मखलूत जबानों के बनने के दौरान में एक और बाद भी अमल में आती है, जो काबल गोर है, यानि उन में से हर जबान को इस खयाल से जाने, कि एक दूसरे की बात आसानी से और जल्द समझ में आ जाए, अपनी बाज खुसूसियात तरक करनी पड़ती है, और सिर्फ ऐसी जो फरीकैन के लिए सहूलत का बाइस होता है, अर्दू के बनने में भी यही हुआ, फरीकैन यानि हिंदू और मुसल्मान दोनों ने अपनी अपनी जबानों में कतर बेउत की, अपनी मखसूस खुसियात तरक की और इस गुर्बानी के बाद जो जबान बनी उसे इक्तिया कर लिया, जो अब भी हमारी मुल्की और कौमी जबान है और हिंदूस्तान की मुश्तरिक और आम जबान होने का दरजा हासल कर चुकी है, हमने इसे कुर्बानी दे कर हासल किया है, और किसी का मूँ नहीं हो सकता कि हम से छुडा ले। एक हकीम का कौल है कि GHYR AKMAM के लोगों को अपनी काम में इस तरह जब कर लेना कि अपने और गयर में इम्तियास ना रहे, बिला शुभा, मुश्किल काम है लेकिन गयर जबान के अलवाश को अपनी जबान में इस तरह जबान काम है, उस से भी ज़्यादा मुश्किल काम है ये इस्तिदाद अर्दू में बदर्जा कमाल मौजूद है इसमें सैकड़ों, हजारों लब्स, गैर जबानों के इस तरहां घुल मिल गए हैं कि बोलने और पढ़ने वालों को खबर तक नहीं होती कि देसी हैं या बेदेसी, अपने हैं या पराए गरज, हमारी जबान एक खुश रंग और हरा भरा गुलदस्ता है जिसमें रंग बे रंग के खुबसूरत फूल और नाजुक पत्तियां है क्या हम इस वहम से कि इसमें गुलाब बेदेसी है और कुछ पत्तियां बाहर के पौदों की हैं, उन्हें नोच कर फेक देंगे अगर कोई ऐसा करे तो सरासर नादानी है मुझे सर्तेज बहादुर सप्रू के इस कौल से हर्फ बाहर्फ इत्तिफाक है के यही जबान जिसे हम उर्दू कहते हैं तनहा वसीला है जिससे हिंदू और मुसल्मान एक दूसरे की तहजीब को समझ सकते हैं यही वो जर्या है जिससे हिंदू मुसल्मान में इत्तिफाद पैदा किया जा सकता है मेरे ख्याल में इससे बढ़कर कोई गलती नहीं हो सकती कि इस जबान को मिटाने और इस रिष्टे को तोड़ने की कोशिश की जाए तलखीस मौलवी अब्दुलहक मश्क लफ्जो मानी मखलूत मिला जुला मिली जुली उकद्दस पाक बईने बिलकुल वही वैसी ही बिला तामुल बिला जिजक सर्फ नहव लफ्ज और जुमले के कवाइद हाथ ना लगाना मदद ना करना साथ ना देना अस्मा इस्म की जमा नाम नाम सिफात सिफत की जमा खुसूसियाद गालिब जिस्म पेकर वुसत फैलाओ लताफत जो लतीफ होने का एहसास पैदा करे थाह गहराई तनवो रंगा रंगी लतीफ जो लुट्फ दे सके मफहूम मानी मतलब कासिर बेबस मजबूर बर्महल बरवक्त मुनासिब मौके पर वक्त पर बेबहा बहुत कीमती अन्मोल सिहत बयान बयान का सही होना इयादा दोहराना रफा करना दूर करना गदरो मन्जिलत इज़तो एहतराम शीरो शक्कर होना घुल मिल जाना जजब करना समू लेना बदर्जा कमाल बहुत बुलंद दर्जे पर वसीला जरिया वास्ता ग़ौर करने की बात नमबर एक मौलवी अब्दुलहक के इस मजमून से अर्दु जबान की बुनियादी खुसियाद पर रोशनी परती है नमबर दो अर्दु जबान की सबसे बड़ी खुबी उसकी वस्त है उसमें गेर जबानों की बहुत से अलफाज इस तरह घुल मिल गए हैं के बोलने और पढ़ने वालों को एहसास तक नहीं होता ये अंदाजा लगाना हमारे लिए मुश्किल हो जाता है के कौन से अलफाज देसी हैं और कौन से अलफाज बिदेसी मश्क सवालों के जवाब लिखिए नमबर एक मखलूत जबान से क्या मुराद है वजाहत कीजिए नमबर दो जबान में बिदेसी अलफाज दाखिल होने के क्या फाइदे बयान किये गए हैं नमबर तीन इस मजमून में अर्दू जबान की किन खुसूसियात पर रोशनी डाली गई है आगे दिये गए अलफाज अपने जुम्लों में इस्तिमाल कीजिए मखलूत मतरादिफ कद्रो मन्जिलत बे बहा नमबर दो सबख में जो मुहावरे और कहावतें बयान की गई हैं उनकी फहरिस्त बनाईए इस मजमून में सरतेज बहादूर सपरू ने अर्दू जबान के बारे में जो कहा है उसे अपने लवजों में बयान कीजिए नवाय उर्दू भाग दो पेशकस C.I.E.T. N.C.E.R.T. नई दिल्ली भारत